हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही ज़बरदस्त नाश्ता, वो भी बंद गोभी से, जो कि कोई खाना पसंद नहीं करता। एक बार इस नाश्ते को आप बना लेंगे तो बार बार बनाना पसंद करेंगे, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आइए देख लेते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा, geetakinnu recipes में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ पे मैंने एक बंद गोभी ले लिया, जिसे पत्ता गोभी भी बोला जाता है। इसे मैंने अच्छे से धो लिया है और ऊपर के जो छिलके होते हैं वो मैंने निकाल दिए हैं। अब इसकी जो नीचे की डंडी है वो मैं काट के निकाल देती हूँ और इसे मैं बीच में से दो टुकड़े कर लूँगी। तो अब आप इसे चाहे तो चाकू से पतला पतला स्लाइस कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पे दूसरा तरीका इस्तेमाल करने वाली हूँ जिससे जो पीसेस हैं वो बहुत ही बराबर बराबर और बहुत ही ज़्यादा फाइन निकलेंगे। तो यहाँ पे मैं इस तरीके का स्लाइसर यूज़ कर रही हूँ जो कि चिप्स बनाने के लिए यूज़ किया जाता है और जो दुकान वाले होते हैं वो इसी तरीके से स्लाइसर को यूज़ करते हैं, और जैसे कि जो जितनी भी कटिंग्स होंगी वो सारी बराबर निकलेंगी और जितना पतला या मोटा आप काटना चाहते हैं उतना काट सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा फाइन पीसेस निकलते हैं, बहुत ही देखने में अच्छे लगते हैं, बराबर पीसेस होते हैं। तो अगर आपके पास स्लाइसर है तो उससे काटें, नहीं तो चाकू से भी इस तरह से पतला पतला काट सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने पूरा जो पत्ता गोभी है उसे इस तरीके से बारीक बारीक काट लिया है। इसे फ़िलहाल मैं साइड में रख देती हूँ। अब मैंने दो बड़े साइज़ के प्याज लिए हैं जिसे मैं स्लाइस करने वाली हूँ और इसे भी मैं स्लाइसर से ही करूँगी क्योंकि मुझे बिल्कुल पतले पतले स्लाइस चाहिए। तो फ़िलहाल मैं इसका ये जो ऊपर का हिस्सा है ये निकाल लेती हूँ और इसे दो टुकड़ों में कर लेती हूँ। अब मैं इसे भी स्लाइसर से ही काटने वाली हूँ क्योंकि मुझे बिल्कुल बराबर पीसेस चाहिए और पतले पतले लच्छे टाइप स्लाइस चाहिए। इससे काम भी जल्दी होता है और काफ़ी पतले स्लाइस निकलते हैं। तो इस तरह से ये जो सारे प्याज हैं उसे मैं काट लूँगी और इसे इस तरीके से मसलते हुए हमें अलग कर लेना है। तो सारी प्याज मैं काट लेती हूँ। अगर आपके पास स्लाइसर नहीं है तो आप ये काम चाकू से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने सारी प्याज काट ली है और आप देख सकते हैं कितने पतली पतली स्लाइस निकली हैं और इसे मैं इस तरह से मसल के अलग अलग कर लूँगी। तो इस तरह से ही हमें बिल्कुल बारीक बारीक स्लाइस चाहिए। अब मैंने एक बड़ा सा बाउल लिया है जिसके अंदर मैं ये ऐड कर दूँगी पत्ता गोभी, साथ ही हम प्याज भी ऐड कर देंगे जो हमने स्लाइस करके रखी हुई है।
अब मैं इसमें कुछ मसाले ऐड करूँगी। पहले तो मैं इसमें हरी मिर्च ऐड करने वाली हूँ। अगर आपके बच्चे हरी मिर्च नहीं पसंद करते हैं तो आप स्किप कर सकते हैं। हाफ़ टी स्पून मैं लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ। यहाँ पे मैं देगी मिर्च का इस्तेमाल कर रही हूँ, जो बहुत ज़्यादा तीखी नहीं होती है। हाफ़ टी स्पून गरम मसाला। मसाले आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर कम पसंद करते हैं तो कम डाल सकते हैं। साथ ही टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे। चाट मसाला ऐड कर देंगे एक टीस्पून। ध्यान रहे चाट मसाला में भी नमक होता है, इसलिए नमक बहुत ध्यान से डालिएगा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ कॉर्नफ्लोर चार टेबल स्पून और साथ ही मैं चावल का आटा इसमें ऐड कर रही हूँ चार टेबल स्पून। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप इसकी जगह मैदा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर बेसन भी ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी और यहाँ पे ये आपको सूखा लगेगा क्योंकि हमने इसमें कोई पानी वगैरह ऐड नहीं किया है। तो फ़िलहाल ये थोड़ा सा सूखा लग रहा है। ये देखिए अच्छे से मिक्स करेंगे पर ये बिल्कुल भी इकट्ठा नहीं होगा, ये ऐसे ही रहेगा। तो मैं क्या करूँगी, इसे ढक कर छोड़ दूँगी ताकि जो पत्ता गोभी है वो पानी छोड़ दे और ये जो मिक्सचर है वो गीला हो जाए। तो साइड में रख देते हैं, तब तक एक चटनी तैयार करते हैं। उसके लिए मैं यहाँ पे जार में डाल रही हूँ हरा धनिया, दो हरी मिर्च, कुछ लहसुन की कलियाँ और आधा इंच अदरक का टुकड़ा, जिसे मैंने रफली चॉप किया हुआ है। नमक ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। चाट मसाला ऐड कर रही हूँ हाफ़ टी स्पून, या अपने हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैं इसमें एक चीज़ और ऐड करने वाली हूँ जो है दही। थोड़ा सा खट्टा दही लेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा, काफ़ी लाजवाब चटनी बनती है। तो इसे मैं ग्राइंड कर लेती हूँ, ग्राइंड करके आपको दिखाती हूँ कैसी चटनी हमारी तैयार हुई है। तो इसे मैंने बिल्कुल बारीक ग्राइंड किया है जिसे हम चटनी तैयार करते हैं और ये हमारी बहुत ही टेस्टी यमी दही वाली चटनी रेडी हो गई है, जो हलवाई पे मिलती है, ये वही चटनी होती है। तो आपके समोसे ब्रेड पकौड़ा के साथ मिलती है, ये वही चटनी है दही वाली। तो ये बहुत ही टेस्टी चटनी लगती है, इसे साइड में रख देते हैं। अब ये मिक्सचर चेक कर लेते हैं गीला हुआ है या नहीं। इसके अंदर मैं एक चीज़ और ऐड करने वाली हूँ, दो टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यहाँ पे जो पत्ता गोभी है उसने पानी छोड़ दिया है और अब ये मिक्सचर गीला हो गया है, क्योंकि जो नमक होता है उसकी वजह से जो पत्ता गोभी है वो पानी छोड़ देती है, इसलिए हमें अलग से पानी ऐड करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ती है। और यहाँ पे आपको चावल का आटा और कॉर्नफ्लोर जो ऐड करना है वो इतना ऐड करना है जिससे कि हमारा जो सारा मिक्सचर है वो बाइंड हो जाए पकोड़े की तरह। जैसे हम पकोड़े तलते हैं ना, एकदम चिपक जाता है आपस में, उस तरीके से बाइंड होना चाहिए।
आप उसकी क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं, चावल का आटा कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने तेल अच्छे से गर्म कर लिया है। मैं इसमें थोड़ा सा मिक्सचर डाल के चेक कर रही हूँ कि तेल अच्छे से गर्म हुआ है नहीं, तो यहाँ पे तेल बहुत अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम जिस तरीके से पकौड़े डालते हैं उसी तरीके से हमें इस मिक्सचर को थोड़ा-थोड़ा करके डालना है। ये देखिए इस तरह से मैं इसे गोल करती जा रही हूँ, गोल गोल जैसे हम पकौड़े बनाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से हमें इसे डालते जाना है और मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है जब तक ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो पहले इसे एक साइड से पकने दें और जब ये एक साइड से थोड़ा पक जाएगा फिर इसे हम पलटेंगे। तो ये देखिए इस तरह से ये एक साइड से थोड़ा थोड़ा पक गया है, तो हम आराम आराम से इसे पलट देंगे और जब ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए तो हम इसे निकाल लेंगे। तो थोड़ा सा ये देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया है और ये बिल्कुल आपको पकौड़े जैसा ही लगेगा। कोई इसमें हमने बेसन ऐड नहीं किया, पर इसका जो टेस्ट है वाकई बहुत ज़्यादा लाजवाब होता है और बहुत ज़्यादा ही क्रिस्पी बनते हैं, क्योंकि इसके अंदर हमने कॉर्नफ्लोर और चावल का आटा ऐड किया है जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। और क्योंकि बंद गोभी को हमने और प्याज को हमने लच्छेदार काटा था तो ये जो देखने में बहुत अच्छा लगता है और खाने में एकदम लच्छे लच्छे आते हैं तो वो और भी ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो इसे आप गर्मा गर्म इस चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। फ़िलहाल देखिए मैंने इसे निकाल लिया है। और अब अगर आप चाहते हैं कि देखने में भी बिल्कुल बेसन के पकौड़े की तरह लगे तो आप थोड़ी सी हल्दी ऐड कर सकते हैं। तो अब मैंने इसके अंदर थोड़ी सी हल्दी ऐड कर दी है जिससे इसका कलर पीला हो जाए। तो अब मैं फिर से इसे पकौड़े की तरह डाल दूंगी और देखने में ये बिल्कुल पकौड़े ही लगेंगे, कोई पहचान नहीं पाएगा कि ये पकौड़े नहीं हैं। कई बार क्या होता है घर में बेसन ख़त्म हो जाता है तो आप इस तरीके से भी पकौड़े ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और यमी बनते हैं। तो ये देखिए अब कोई कहेगा ये बिना बेसन के पकौड़े हैं। इसका कलर थोड़ा सा येलो हो गया है और बहुत ही लाजवाब एकदम पकौड़े बने हैं। इस तरीके से भी आप एक बार ट्राई करिए, बहुत पसंद आएंगे आपको। और देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं, लच्छेदार पकौड़े एकदम। ये देखिए तो मैं निकाल लेती हूँ और इसे मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत ही बढ़िया पकौड़े, कोई कोई भी पहचान नहीं पाएगा कि आपने इसे बिना बेसन के बनाया है। बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही ज़्यादा यमी। ये देखिए दो तरह के पकौड़े हैं, एक हल्दी वाले और एक बिना हल्दी वाले। ये देखिए भी ये बिना हल्दी वाले हैं, एकदम से ऊपर से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी, अंदर से एकदम सॉफ्ट। तो फ़िलहाल मैं इसकी कर लेती हूँ प्लेटिंग और फिर मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितने मज़ेदार लग रहे हैं और बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं क्योंकि बच्चे तो पत्ता गोभी खाते नहीं हैं। जब इसे खाएंगे तो उन्हें पता ही नहीं चलेगा, बहुत ही यमी लगते हैं। ये देखिए अंदर से एकदम सॉफ्ट, ऊपर से एकदम क्रिस्पी, बहुत ही मज़ा आता है इसे खाने में।
तो अब मैं इसे खाने वाली हूँ इस चटनी के साथ और ये चटनी तो बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगती है। आप इसे किसी भी स्नैक के साथ सर्व कर सकते हैं, बहुत ही यमी चटनी लगती है। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर ट्राई करते हैं तो मुझे लिख के बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करिएगा, दूसरों के साथ शेयर करिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फिर मिलती हूँ इस तरह की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ। Till then good bye.